Hello friends, I am your study mate SARIKA RAMOLA और आज हम देखने वाले हैं हिंदी में एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है राहुल सांकृत्यायन। Friends, मैंने आप लोगों को सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा जो हमारा हिंदी का पोर्शन है वो पढ़ाया है। इसके अलावा हमारे पास कुछ रचनाकार ऐसे दिए गए हैं जिनकी रचनाएं एग्जाम में पूछी जाती हैं या उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कुछ पूछ लिए जाते हैं, तो इसीलिए हमें इनको भी देखना होगा जितने भी लेखक होंगे जो सिलेबस के अकॉर्डिंग दिया होगा, ठीक है। तो आज हम देखने वाले हैं राहुल सांकृत्यायन को और इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैं आपको बताऊंगी, इनकी रचनाएं, ये सब हम आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम बात करेंगे राहुल जी की और सबसे पहले हम बात करेंगे इनके परिचय के बारे में। आज तक देखिए, इनका जन्म हुआ अठारह सौ तिरानवे में, इनका जन्म तब हुआ था और इनके इतने सालों बाद भी, ठीक है, आज हम इनको पढ़ रहे हैं, एग्जाम में ये पूछे जा रहे हैं, तो इनका जीवन परिचय भी बनता है और हमें जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है इनके बारे में, तो इसीलिए हम इनके जीवन परिचय के बारे में ज़रूर पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, तो इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरानवे में और कहाँ पे, यूपी आजमगढ़ जिला है जो, और उनके गांव का नाम है पंदहा गांव, ठीक है। तो गांव भी कभी पूछ लिया जाता है। बचपन का नाम या इनका मूल नाम क्या था, केदारनाथ पांडे था। इनके पिताजी का नाम गोवर्धन पांडे, माता का नाम कुल कुलवंती। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो बचपन में ही इनकी माताजी की मृत्यु हो जाती है। मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी, पहले हम परिचय देख लेते हैं, ठीक है। विधा की हम बात करेंगे, यानी ये किस प्रकार की रचना करते थे, तो साहित्यकार थे, यात्रा वृतांत करते थे, उपन्यासकार थे, कहानीकार थे, बहुत सारे इनके अंदर क्या थी, खूबियां थी, ठीक है। बहुभाषी थे, लगभग अगर आप देखेंगे तो छत्तीस भाषाओं का ज्ञान राहुल जी को था और हिंदी खड़ी बोली में इन्होंने अपनी ज़्यादातर रचनाएं की हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा प्राथमिकता इन्होंने हिंदी खड़ी बोली को दी। इसके बाद इनका एक जीवन रहा संघर्षपूर्ण। उसके बाद इनकी मृत्यु हुई चौदह अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को वाराणसी यूपी में ही इनकी मृत्यु हुई उन्नीस सौ तिरसठ में, ठीक है। चलिए, इनकी कहानी देखने से पहले मैं आपको बता दूं थोड़ा सा इनके बारे में। जब इनकी माताजी की मृत्यु हुई तो ये अपने नाना जी के साथ रहे हमेशा। उसके बाद इनके बचपन में ही क्या कर दी गई, शादी कर दी गई, ठीक है। तो इस वजह से क्या हुए, ये बहुत दुखी हुए और ये घर से भाग गए, ठीक है, राहुल जी। इसके बाद क्या होता है कि जब ये दुखी हुए तो इन्होंने कहा क्यों ना मैं अब क्या बन जाऊं, एक साधु बन जाऊं, और एक मठ में चले गए। लेकिन इनका जो स्वभाव था वो उग्र स्वभाव के थे ये, ठीक है। तो इस वजह से ये मठ में भी नहीं टिक पाए और वहां से भी ये भाग गए। और इसके बाद चौदह वर्ष की आयु में ये वहां से कहाँ गए, कोलकाता गए, ठीक है।
और यहीं से इनका भारत भ्रमण का जो सफ़र था वो स्टार्ट हुआ। इसके बाद ये भारत भ्रमण इन्होंने किया, फिर ये गए श्रीलंका और श्रीलंका में इन्होंने बौद्ध धर्म की शिक्षा ली। इसके बाद इनका नाम पड़ा रामोदर साधु, ठीक है। अब ये जब नाम पड़ा रामोदर साधु तो यहाँ से राहुल सांकृत्यायन कैसे इनका नाम पड़ा वो देख लेते हैं। रामोदर से क्या बना, राहुल बना, और सांकृत्य गोत्र के थे इसलिए इनको क्या कहा गया, सांकृत्यायन कहा गया, और पूरा नाम क्या हो जाएगा, राहुल सांकृत्यायन, ठीक है। तो इस हिसाब से इनका नाम क्या पड़ा ये आपने देख लिया। इसके बाद जब ये काशी में आए तो काशी के पंडितों से इन्होंने बात विचार की, ज्ञान एक दूसरे को आदान प्रदान करते हैं। तो जब काशी के पंडितों ने इनके अनुपम ज्ञान भंडार को देखा, क्योंकि ये भारत भ्रमण कर चुके थे, इनको बहुत सारी ज्ञान भाषाओं का ज्ञान था, इन्होंने बहुत सारे लोगों की जीवनियां पढ़ चुके थे ये, तो इनका ज्ञान ऑब्वियस सी बात है बहुत ज़्यादा होगा। तो उसके बाद काशी के पंडितों ने इनको एक उपाधि दी, और कौन सी उपाधि, महापंडित की उपाधि। तो इसे भी आप इंपॉर्टेंट नोट डाउन करिए, किसकी उपाधि, महापंडित की उपाधि, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो राहुल जी को Hindi sahitya और हिमालय से बड़ा प्रेम था। इसके अलावा इन्होंने अपनी यात्रा अनुभवों को आत्मसात करते हुए घुमक्कड़ शास्त्र की रचना की, ठीक है। किसकी, घुमक्कड़ शास्त्र की। आपने अपने स्कूल टाइम में देखा होगा, आपके पास एक चैप्टर भी रहा होगा, अथा तो घुमक्कड़ी जिज्ञासा, ठीक है। तो ये किसकी रचना है, राहुल सांकृत्यायन जी की, और एक निबंध के रूप में ये प्रस्तुत की गई थी, ठीक है। चलिए अब हम इनकी सिस्टमेटिक देख लेते हैं कहानियाँ, और क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं वो भी देख लेते हैं। कई बार इनकी रचनाएं दी जाती हैं और पूछा जाता है कि इनकी किस विधा के अंतर्गत आता है, क्या ये कहानी है, उपन्यास है या फिर यात्रा वृत्तांत है, ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो इनकी बहुत सारी कहानियां हैं, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड चार इंपॉर्टेंट है जो पूछी जाती हैं, ठीक है, कहानियों में। साथ ही मैंने यहाँ पे इनका एक पिक्चर लगाया है राहुल जी का, तो आपको पता होना चाहिए कि वो कैसे दिखते हैं, ठीक है। जब हम उनके बारे में पढ़ते हैं तो उनकी पिक्चर भी माइंड में रहती है, तो ईजिली याद होता है, ठीक है। चलिए, तो इनकी कहानी वोल्गा से गंगा बहुत बार पूछी गई है ये कहानी इनकी, तो इसे याद रखिए। इसके अलावा सतमी के बच्चे, बहुरंगी मधुपुरी और कनेला की कथा इनकी इम्पोर्टेंट कहानियां हैं, ठीक है। चलिए अब इनके उपन्यास देख लेते हैं। बहुत सारे उपन्यास लिखे हैं, मैं आपको पहले भी कहा है, लेकिन हमने सेलेक्टिव यहाँ पे लिए हैं, ठीक है। पहला है भागो नहीं दुनिया को बदलो, जीने के लिए, बीसवीं सदी, सिंह सेनापति, जय योद्धे, मधुर स्वप्न, विस्मृत यात्री और दिवोदास, ठीक है। ये क्या है, इनके उपन्यास हैं। तो अगर आपको एक बार में याद नहीं हो रहे हैं तो दो तीन बार मैंने आपको हमेशा कहा है, जब भी आपके पास टाइम हो, आप फ्री बैठ रहे हो या आप खाना बना रहे हो, तो इस वीडियो को आप सुन सकते हैं। और जब भी ऐसा होता है उपन्यास हैं और कोई भी इनके बारे में जानकारी है या कहानियाँ हैं, तो आप सुन के भी धीरे धीरे आप समझ सकते हैं कि इनकी हैं, ठीक है। याद कर याद तो करनी पड़ेंगी, लेकिन सुनने से भी जल्दी याद हो जाता है, ठीक है। तो ये हैं राहुल जी के उपन्यास।
इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यात्रा साहित्य यानी यात्रा वृतांत इन्होंने बहुत सारे लिखे हैं और कारण क्या है कि इन्होंने पूरे विश्व में यात्राएं की हैं इधर उधर, ठीक है। चलिए, तो जो यात्रा साहित्य है इनका, इसमें बहुत सारे हैं, लेकिन जो एग्जाम ओरिएंटेड हैं वो भी हम देख लेते हैं। जैसे इन्होंने लिखी है जापान, लंका, यानी ये यहाँ गए हैं, ठीक है। ईरान, किन्नर देश की ओर, इसको इम्पोर्टेंट कर लीजिए, किन्नर देश की ओर कई बार पूछा गया है। चीन में क्या देखा, ये भी इम्पोर्टेंट है। मेरी लद्दाख यात्रा, तिब्बत में सवा वर्ष और रूस में पच्चीस मास, ठीक है। ये वाले जो रचनाएं हैं लास्ट की, ये काफ़ी पूछी गई हैं। रूस रूस में पच्चीस मास किसकी रचना है, ठीक है। तो यात्रा वृत्तांत हैं किसके, राहुल सांकृत्यायन के। चलिए, इसके अलावा राहुल सांकृत्यायन जी ने बहुत सारी जीवनियां भी लिखी हैं और इसका कारण क्या रहा है कि उन्हें उन्होंने पूरे विश्व में और भारत का भ्रमण किया है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं, अगर आप उनके बहुत ज़्यादा डिटेल में हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि उन्होंने कितने लोगों के बारे में पढ़ा था जहाँ जहाँ वो गए थे, ठीक है। तो इसमें अगर हम पहले देखेंगे जो इम्पोर्टेंट हो जाता है, मान ले वीर चंद्र सिंह गढ़वाली की जीवनी भी किसने लिखी है, राहुल जी ने। नए भारत के नए नेता, बचपन की स्मृतियां, अतीत के अतीत से वर्तमान, सरदार पृथ्वी सिंह, ठीक है, और भी बहुत सारी हैं लेकिन मैंने इंपॉर्टेंट निकाली हैं। कार्ल मार्क्स हो गया, ठीक है, लेनिन, स्टालिन, माओ सेतुंग, घुमक्कड़ स्वामी और महामानव बुद्ध, ठीक है, इनके जीवन के बारे में इन्होंने पूरा लिखा है, तो इसलिए ये सारे क्या है, इंपॉर्टेंट है। या एक साइड से अगर आप देखेंगे Karl Marx, Lenin, Stalin, Mao Zedong, चारों की जीवनियां लिखी हैं किसने, राहुल जी ने, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट अभी क्या है, चंद्रशेखर चंद्र सिंह गढ़वाली, ठीक है। चलिए, अब कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं, क्या क्या उनको सम्मान दिए गए ये भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे राहुल का संघर्ष। राहुल जी का अगर आप देखेंगे तो हमें बहुत इजी लगता है कि इनके एक इच्छा थी घुमक्कड़ी होने की, और ये कहते थे कि मनुष्य का जो सबसे अच्छी एक वस्तु है क्या है, घुमक्कड़ी होना होता है। लेकिन इसके लिए उनको बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, उनका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं था, लेकिन उसके बाद भी वो अपने शौक को पूरा रखते थे, ठीक है। उनकी जो पारिवारिक स्थितियाँ थी वो भी बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने बहुत सारा काम किया है। तो इसके इसीलिए अगर आप देखेंगे तो राहुल का संघर्ष नाम की जो बुक है वो लिखी है श्रीनिवास शर्मा ने, ठीक है। इसको इम्पोर्टेंट है तो याद रखिएगा। इसके अलावा हिमालय परिचय भी लिखा है किसने, राहुल जी ने। चले, इसके बाद 1958 में उन्नीस सौ अट्ठावन में साहित्य अकादमी पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया।
1963 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, जिस वर्ष इनकी मृत्यु हुई। 1993 उन्नीस सौ तिरानवे में डाक टिकट जारी किया गया। इनके जो जन्म था अठारह सौ तिरानवे में हुआ, ठीक है। इसके सौवें वर्ष में इनके नाम पे एक डाक टिकट जारी किया गया सौ पैसे का। इसके अलावा पंधा जो आजमगढ़ में इनके जन्म स्थान का गांव है, पैतृक गांव है, यहाँ पर राहुल सांकृत्यायन साहित्य संग्रहालय भी खोला गया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड हैं। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं कि कैसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं इनसे संबंधित, ठीक है। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन का जन्म वर्ष बताइए। तो कब हुआ था इनका जन्म? अठारह सौ तिरानवे में, ठीक है। चलिए, जगह आपको बता दी है मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राहुल जी का मूल नाम क्या था? तो इनका जो मूल नाम या बचपन का नाम क्या था? केदारनाथ पांडे था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन को साहित्य अकादमी पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? तो अभी हमने देखा कब किया गया, 1958 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरंगी मधुपुरी, बहुरंगी मधुपुरी और वोल्गा से गंगा राहुल सांकृत्यायन की किस विधा की रचना है? ठीक है, मैंने आपको पहले ही बोला था ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये क्या है, इनकी कहानी है, ठीक है। दोनों क्या है, कहानियां हैं, ना ये यात्रा वृत्तांत है, ना जीवनी है, ना उपन्यास है, क्या है, कहानी है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जा सकते हैं। कुछ जीवनियां दे देंगे कि ये क्या है, या कोई यात्रा वृत्तांत या उपन्यास, तो मैंने आपको पीछे बता दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, 1963, और इसी वर्ष इनकी मृत्यु भी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली की जीवनी किसके द्वारा लिखी गई? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राहुल जी के द्वारा लिखी गई है। तो ये हो गए हैं राहुल सांकृत्यायन, उनका जीवन परिचय, उनसे संबंधित महत्वपूर्ण उनके उपन्यास, उनकी कहानियाँ, यात्रा वृत्तांत और जो भी इंपॉर्टेंट सम्मान उनको दिए गए हैं वो सब हमने देखे, और कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो भी देख लिए हैं। तो ऐसे ही हम एक नई टॉपिक के साथ मिलेंगे। आप लोग तब तक पढ़ते रहिए। गर्मी ज़्यादा है लेकिन फिर भी पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, आयोग आपको यही देखता है कि आपके अंदर कितना पेशेंस है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।